हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका हमारे Chem Assassin channel की नई वीडियो में। तो जैसा आप लोगों को पता है कि आज GATE 2021 Chemistry का एग्ज़ाम था मॉर्निंग की शिफ्ट में, तो उसके Chemistry रिलेटेड 55 क्वेश्चंस आते हैं। तो इस बार आपको जैसे पता है MSQ और NAT भी ऐड होने थे, तो MCQ तो चलो लेवल मीन्स लेवल तो इस बार मैं कहूँगा कि एग्ज़ाम का थोड़ा एनालिसिस कर लेते हैं पहले। लेवल तो बहुत थोड़ा ईजी था, तो मुझे को तो जहाँ तक लगा है थोड़ा ईजी एग्ज़ाम का लेवल था, पर ऐसा नहीं है कि बहुत ईजी था। कुछ कुछ मिस्टेक्स प्रॉबेबली हो सकती हैं, कुछ क्वेश्चंस ऑर्गेनिक के अच्छे भी थे और NAT type में कुछ कुछ ऑर्गेनिक क्वेश्चंस में मिस्टेक्स हो भी सकती हैं। तो आप ज़्यादा ये नहीं सोचे कि बहुत ईजी लेवल था तो ज़्यादा हाई कट ऑफ जाएगी। मीन पुराने से मेरे को लगता है थोड़ी हाई जाएगी, पिछले पहले 70 पे हाईएस्ट आते थे तो इस बार हो सकता है 80 पे आ जाए, पर ज़्यादा मेरे को नहीं लगता, ठीक है। उसके बाद अगर हम NAT की बात करें तो NAT question भर भर के दे रखे थे और MSQ मुश्किल से 10 क्वेश्चन भी नहीं थे, जहाँ तक मुझे याद है मुश्किल से 10 क्वेश्चन भी MSQ के नहीं थे और थोड़ा इजी था। मतलब MSQ में जितना हमने सोचा था हमें थ्योरेटिकल ज़्यादा पूछेंगे उतना ज़्यादा थ्योरेटिकल उन्होंने पूछा नहीं था, ठीक है। तो आइए हम शुरू करते हैं कुछ क्वेश्चन डिस्कस करना जो जो मेरे को याद रहे। मैंने यहाँ पे करीब 48 क्वेश्चन आपके कवर करें आउट ऑफ 55। चलिए देखते हैं, ठीक है। तो जो एक क्वेश्चन था उसमें क्या था, उसमें हमारे पास ये <clears throat> double bond था, एल्कीन दी हुई थी, ओके, और इसमें CH2I2 दिया था, CH2I2 ZnCu। इसका काम क्या होता है, ये कार्बीन है, कार्बीन बनती है जिसमें Zn लगा होता है, CH2 single bond ZnI single bond ZnI, okay. तो इसमें क्या होता है कि कार्बीन इंसर्शन होता है इस पाई बॉन्ड पे, इस पाई बॉन्ड पे कार्बीन इंसर्शन होता है। अब बात आई थी कि स्टीरियो की बात थी असली कि स्टीरियो क्या होगी, अप जाएगा बिलो जाएगा, और एक में ऐसे भी बना हुआ था ME, एक में नीचे बना हुआ था, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो है वो ये वाला है। ऐसे कैसे आया, क्योंकि क्या एक सिलिकॉन जो है उसके बाद डी ऑर्बिटल होता है, तो उसमें क्या होता है जिंक और सिलिकॉन ना आपस में चीलेशन इफेक्ट दिखाते हैं। इस चीलेशन की वजह से CH2 जो आती है, कार्बन इंसर्ट जो होती है वो उसी डायरेक्शन में होती है जहां पे सिलिकॉन है, इसलिए अबव वाला बनेगा, ओके। सो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, <clears throat> next question में आपको दो क्वेश्चन पूछे थे। एक दो सिल्वर के इलाइट्स थे, यहाँ पे पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे सिल्वर के दो इलाइट्स बने हुए थे, तो उसमें क्या हुआ कि एक में जो निगेटिव था वो स्टेबल था, ठीक है। इस निगेटिव की क्या है कि ऑक्सीजन पे कॉन्जुगेशन है, तो यहाँ पे ये स्टेबल है, ओके, यहाँ पे ये स्टेबल है, ये ऑक्सीजन से कॉन्जुगेशन है, और ये अनस्टेबल है। तो क्या होता है कि ये देखो, ये हार्ड सेंटर होता है और ये सॉफ्ट सेंटर होता है, ओके, ये सॉफ्ट सेंटर होता है। तो जो या जब ये निगेटिव स्टेबल है तो मतलब एक सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल है, तो ये सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा, ये न्यूक्लियोफाइल आपके हार्ड सॉफ्ट सेंटर पे अटैक करेगा। तो इसने क्या किया, इसने यहाँ पे अटैक किया, और इसने जब यहाँ पे अटैक किया तो आपको पता है कि हमारे एक CH2 लग जाता है यहाँ पे, ठीक है। आपको अगर ये रिएक्शंस बताऊँ तो उसके बाद अब सब ये क्या होता है, ये हार्ड न्यूक्लियोफाइल है। ये हार्ड न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा, ये डायरेक्ट ऑक्सीजन पर अटैक करेगा। तो इसने जब डायरेक्ट ऑक्सीजन पर अटैक किया तो यहाँ पे ये रिंग बन गई। तो इसका ये वाला आंसर सही था। उसमें कुछ ऑप्शंस ये भी दिए थे कि इसमें इस वाले डबल बॉन्ड में भी वो करा दिया था, पर इसमें क्या होता है कि सल्फर हेलाइड्स में मोस्टली वो ऑक्सीजन पे या फिर कॉन्जुगेटेड सिस्टम पर अटैक करता है, उसके आगे अटैक नहीं करता। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक MSQ है। अच्छा, क्वेश्चंस में ऊपर MSQ है, NET है, MCQ है, मेंशन था। ओके, तो इसलिए डरने की कोई बात नहीं थी। MSQ था, एक्टिनाइड्स के बारे में था। तो उसमें क्वेश्चन क्या क्या था, एक था कि ट्रांस यूरेनियम और artificial, okay, all trans uranium, trans uranium मतलब यूरेनियम के बाद के, तो ठीक है, तो ये सही है, ये आर्टिफिशियल होते हैं सारे। All are radioactive, all radioactive नहीं होते, रेडियो एक्टिव यूरेनियम के बाद के होते हैं मोस्टली, सो ये गलत है, ठीक है। 5f electrons are more available than 4f, तो आपको पता है जैसे आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाओगे तो 4f अंदर की तरफ होता है, फिर उसके बाद 5f orbital बाहर की तरफ होता है, ठीक है, 5f orbital बाहर की तरफ होता है, तो मतलब इसलिए उसके इलेक्ट्रॉन मोर अवेलेबल होते हैं, तो ये वाला सही था। और ये don't show actinide contraction, so ये नहीं होता। एक्टिनाइड्स क्या होता है, एक्टिनाइड्स कॉन्ट्रैक्शन शो करते हैं, लेंथेनाइड्स क्या होता है, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन शो करते हैं, तो ये भी रॉन्ग है, ठीक है। तो इसमें दो सही आंसर थे जो हमने बता दिए। उसके बाद एक अगला MSQ था क्वांटम से रिलेटेड। अच्छा, क्वांटम से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आया, एक ही क्वेश्चन पूछा था जहाँ याद है, तो उन्होंने पूछा था वैलिड वेव फंक्शन कौन सा होगा, वैलिड वेव फंक्शन कौन सा होगा। तो हमने नॉर्मली ये तो पढ़ा है कि कंटिन्यूअस होना चाहिए, सिंगल वैल्यूड होना चाहिए, ठीक है, ये दोनों तो हमने पढ़ रहे हैं। अब इवन ऑड का क्या सीन है, तो इवन ऑड का क्या है कि अगर आपको नहीं भी पता है तो इसमें आप ऐसा सोचो कि जब आप वो पढ़ते हो <clears throat> 1D oscillator पढ़ते हो, हार्मोनिक ऑक्सीलेटर पढ़ते हो, तो उसमें भी अगर वेव फंक्शन इवन ऑड ऐसे होता है ना, अल्टरनेटिव पे इवन ऑड होता है, तो लेकिन वो वेव फंक्शन तो अलाउड होता है, हम पढ़ रहे हैं उसे, वो अलाउड है, तो ठीक है, तो उसके लिए इवन ऑड भी ये सब अलाउड है, तो ये वैलिड वेव फंक्शन है दोनों, ओके, ठीक है। तो इसके आंसर ये चारों थे। उसके बाद ये क्वेश्चन था, उसमें क्या हुआ था कि ये हमारे कंपाउंड दिया था, हमें ये वाला कंपाउंड दिया था, उसमें KNH2 दिया था, दो इक्विवेलेंट, दो इक्विवेलेंट का मतलब KNH2 base है, दो इक्विवेलेंट में क्या किया, पहले ने ये वाला हाइड्रोजन निकाला, ठीक है, तो नेगेटिव बन गया। उसके बाद जो दूसरा इक्विवेलेंट है उनने यहाँ से हाइड्रोजन निकाल के यहाँ पे नेगेटिव बनाया, ठीक है, यहाँ पे। अब जो दो इक्विवेलेंट की वजह से दूसरी रिएक्शन जो होगी वो यहाँ से होगी, ठीक है। एन ब्यूटाइल आया, एन ब्यूटाइल पे आके <clears throat> शायद इसमें Br लगा हुआ था या कोई ग्रुप लगा हुआ था, मेरे को सही से याद नहीं, लेकिन यहाँ पे कोई विड्रॉइंग ग्रुप लगा हुआ था, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग जो निकल गया था, ठीक है, लीविंग ग्रुप था, तो उसने यहाँ पे अटैक मारा और Br को निकाल दिया। जब Br निकल गया तो ब्यूटाइल ग्रुप आ गया, ठीक है, ब्यूटाइल ग्रुप आ गया। उसके बाद एक्वस NaOH था, एक्वस NaOH ने क्या किया, यहाँ पे H दिया, इसको पहले H दिया तो क्या हुआ, ये कॉन्जुगेशन करके ये तुम्हारा ये बना सकता है, ठीक है, एल्डिहाइड बना सकता है। उसके बाद एक्वस NaOH है तो OH निगेटिव है, अब OH निगेटिव है तो इसमें क्या होती है, कैनिजारो हो सकती है आपकी, ठीक है, यहाँ पे कैनिजारो रिएक्शन पॉसिबल है आपकी, ठीक है। तो ये थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था जो मुझे लगा कि ये इस टाइप से होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, कैनिजारो होगी तो आपको पता है कि O पे ऊपर जाएगा, H transfer हो जाएगा इसके सिमिलर मॉलिक्यूल में, तो COO negative आता है, ठीक है, फिर COO negative नहीं गया, O negative, CO2 निकल गई यहाँ से, 1,3 डाइकार्बोनिल है, देखो 1 2 N3, तो यहाँ पे 1,3 डाइकार्बोनिल है, 1,3 डाइकार्बोनिल CO2 निकल गई, नेगेटिव बन गया, जो यहाँ पे स्टेबल था, जो नेगेटिव यहाँ पे बना वो क्या था, स्टेबल था, ठीक है, तो वो स्टेबल नेगेटिव बन गया। उसके बाद क्या हुआ, मेरा एक्वस NH में H तो है ही, तो मेरा एक कंपाउंड बन गया। तो ये इसका ये वाला ऑप्शन था, मेरे में शायद ये डी ऑप्शन था, आपके में पता नहीं। उसके बाद एक डी ब्रॉगली वेवलेंथ से रिलेटेड था, ठीक है, तो बहुत सिंपल NET था, lambda is equal to h upon m v होता है डी ब्रॉगली वेवलेंथ के लिए formula, lambda is equal to h upon p होता है, p is equal to m v होता है। मास आपको AMU में दिया था, वेलोसिटी आपको दी थी, h की वैल्यू आपको दी थी 6.626 into 10⁻³⁴ joule पर सेकेंड, ठीक है। बस AMU से आपको क्या करना था, AMU से पहले आपने NA से मतलब नंबर ऑफ उससे NA मतलब 6.023 into 10⁻²³ Avogadro number से डिवाइड किया तो आपका ग्राम में आ गया। फिर आपको ग्राम में है लेकिन H क्या है, H की वैल्यू जूल में है, जूल का मतलब किलोग्राम में, तो उसको किलोग्राम में चेंज करने के लिए आपने 10⁻³ से मल्टीप्लाई किया, ओके। उसके बाद सर हमें आंसर जो पूछा था वो पिकोमीटर में पूछा था। पिकोमीटर में मतलब पिकोमीटर, एक पिकोमीटर मतलब एक मीटर 10 की, एक पिकोमीटर मतलब 10⁻¹² मीटर में पूछा था, ओके। तो 39.9 समथिंग आंसर आया था पिकोमीटर में, ओके। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या था, ये राउल्स लॉ से रिलेटेड था। उसमें क्या उन्होंने टोलुइन का वेपर प्रेशर दिया था, टोलुइन का वेपर प्रेशर दिया मतलब टोलुइन का प्योर सब्सटेंस का वेपर प्रेशर दिया। उसके बाद उन्होंने क्या कहा कि जब मैंने 6 ग्राम कोई हाइड्रोकार्बन डाला, मैंने 6 ग्राम हाइड्रोकार्बन डाला 92 ग्राम टोलुइन में, उन्होंने मोलर मास भी दिया था टोलुइन का 92, ठीक है, 2 ग्राम 92 ग्राम डाला, तो उसका क्या हुआ, पार्शियल प्रेशर क्या हो गया, इतना हो गया, वेपर प्रेशर इतना हो गया, 0.12 हो गया, तो डिक्रीज इन पार्शियल प्रेशर। तो हमें पता चल गया राउल्स लॉ लगेगा, lowering in vapour pressure, vapour pressure, lowering vapour pressure equal to mole fraction of solute. Solute याद रखना, सॉल्यूट क्या है इसमें, हाइड्रोकार्बन है, सॉल्वेंट क्या है आपका, टोलुइन है, ओके। तो फॉर्मूला क्या था, P naught minus P upon P naught is equal to X, X से क्या है यहाँ पे मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन यानी मोल्स, सॉल्यूट के moles divide by total moles, solute के मोल क्या है WA upon MA divide by total, ठीक है। तो ये मोल्स क्या होता है, given mass upon molar mass, उससे कर दिया, ठीक है। उसके बाद आपने सारी वैल्यूज को पुट किया, आपका आंसर आ गया 72 ग्राम पर मोल, ओके, 72 आपका मोलर मास आ गया जो आपसे पूछा था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ईजी सा क्वेश्चन था। उन्होंने यूज किया आर्हेनियस इक्वेशन को। उन्होंने क्या किया, उन्होंने K1 दिया 0.273 into 10 के पावर -4, K2 दिया 1 पॉइंट समथिंग था, मेरे को वैल्यू याद नहीं आ रही, आपको पता हो तो बता देना, इंटू 10 के पावर -4, देखो -4 भी दिया, मतलब कैंसिल करना बहुत ईजी हो जाए। उन्होंने अपने ऊपर से टेम्परेचर दिया 0 डिग्री केल्विन, जिसको होता है 273 केल्विन, 0 डिग्री सेल्सियस दिया, उसके बाद 273 केल्विन में निकाल लेंगे। ऐसी 25 डिग्री सेल्सियस मतलब 298 केल्विन में निकाल लिया। उसके बाद आपको फॉर्मूला याद होगा, ln K1 K2 by K1 equal to E upon R 1 upon T2 minus 1 upon T1 minus 1 upon T2। यहाँ से आपने EA निकालना था, बस EA निकालना था, आपका आंसर आ गया, कुछ नहीं करना था आपको इसमें, ठीक है। EA जहां तक मुझे याद है शायद किलो जूल में पूछा तो आपको 10 की पावर 3 से डिवाइड करना था, वो मत भूलिएगा, ठीक है। EA kilo joule में पूछा था। इसके बाद ही अच्छी सी रिएक्शन आई थी इवॉन्स की, ठीक है। इवॉन्स ने ये बताया था कि मतलब इवॉन्स सबस्ट्रेट होता है ये। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये कंपाउंड दिया, उसमें LD करा। LD आपको पता है नेगेटिव चार्ज बनाएगा, इनोलेट बनाएगा। अब इनोलेट क्या बनाएगा, ये सबसे अच्छा क्वेश्चन था कि जेड इनोलेट बनाऊंगा या ई इनोलेट बनाऊं। यहाँ पे क्या है, यहाँ तो जेड इनोलेट बना, क्यों वो मैं बताता हूँ। क्या होता है कि जब इसको आप देखेंगे ना, इसमें आप इसकी न्यूमैन कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे, जब इस आप कंपाउंड की न्यूमैन कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे तो ये जो ग्रुप है, ये ग्रुप यही था या टर्शियरी ब्यूटाइल कुछ भी हो, यहाँ पे कुछ भी हो। अब क्या है कि इसको आपको ऐसे क्यों रखना है, क्योंकि यहाँ पे ये Li से वो बॉन्ड वो करेगा, ठीक है, थोड़ी थोड़ी पार्शियल बॉन्डिंग होगी, ठीक है, पार्शियल बॉन्डिंग होगी। तो क्या होता है, जो भी ग्रुप हो, चाहे वो अबव डायरेक्शन में या चाहे बिलो डायरेक्शन में हो, वो क्या करता है, अगर ये Me को, अगर मैं Me को E में बनाऊं, मतलब यहाँ बनाऊं, यहाँ पे बनाऊं Me, तो क्या होगा, वो रिपल्जन दिखाता है। अगर आप न्यूमैन प्रोजेक्शन बनाओ तो रिपल्जन होता है, उसकी वजह से क्या होता है, जेड इनोलेट बनता है। और जेड इनोलेट बन गया। अब उसके बाद आपने क्या है, PSCH2Br reaction कराओ, नेगेटिव बनाओ, उसको अटैक मारो। अटैक कैसे पड़ेगा, ये अबव में है, अबव में है तो बिलो अटैक होगा, बिलो अटैक बन गया। LiAlH4 ने क्या किया, LiAlH4 ने इस ग्रुप को हटा दिया। ग्रुप को हटा के क्या बनेगा, कुछ देखने की बात नहीं थी, ग्रुप को हटा के OH बनेगा, क्योंकि आपको OH के अलावा कुछ दिया ही नहीं था, और क्या बन सकता है, NH something और, ठीक है, तो OH ही बनेगा। LiAlH4 क्या है, इसको रिड्यूस कर देगा इस ग्रुप को और OH बना देगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन था, सिंपलेस्ट क्वेश्चन था, लीस्ट एसिडिक पूछा था, ये चार ऑप्शन दिए थे, लीस्ट एसिडिक पूछा था। यहाँ पे शायद कोई और ग्रुप था, एक बार आप देख लीजिएगा, यहाँ पे शायद कोई और ग्रुप था, ठीक है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको एसिडिक में पता होना चाहिए कि sp carbon हो तो उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, फिर sp2 होता है, ठीक है, sp, sp2, ठीक है, फिर sp3। Okay, तो यहाँ पे क्या sp और sp2 का ही केस आया, तो sp है तो इससे सबसे ज़्यादा हो गई। फिर उसके बाद इन तीनों में क्या है, यहाँ ऑक्सीजन पे नेगेटिव बना, यहाँ ऑक्सीजन पे नेगेटिव बना, यहाँ ऑक्सीजन पे नेगेटिव बना। पर अब यह देखिए यहाँ पे जो ऑक्सीजन है यहाँ गया और यहाँ गया, है ना, तो ऑक्सीजन पे गया, ठीक है, यहाँ पे नेगेटिव गया, यहाँ गया, यहाँ गया। तो क्या है, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन रहे, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनने की वजह से ये दोनों ज़्यादा एसिडिक हैं एज कंपेयर टू this, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, यहाँ से जाएगा फिर यहाँ बॉन्ड टूट के यहाँ जाएगा, कार्बन पे जा रहा है, कार्बन पे जा रहा है, इसलिए इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है, ये वाला कंपाउंड लीस्ट एसिडिक है। ऐसे शायद MNOP ऐसे नाम दिया हुआ था, तो O वाला जो था वो लीस्ट एसिडिक था। ओके, ठीक है। उसके बाद अगला था न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। ओके, ठीक है, इस क्वेश्चन पे स्टार लगा लो। ये क्वेश्चन एक बार को मैं कह सकता हूँ कि मेरे को आइडिया नहीं है, पक्का पक्का कंफर्म नहीं कह सकता, पर मेरे हिसाब से इसका आंसर मैंने 3 लगाया है, इसका मैं कंफर्म नहीं कह सकता। एक बार अगर आपको और स्ट्रक्चर्स याद हो तो हम उनको सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन से कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, मतलब कौन कौन से जो भी कंपाउंड दिए हुए थे वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन से बन रहे हैं, ये पूछा था, ठीक है। तो ये N3 था, एजाइड लगाया था, एजाइड, ठीक है, OAC लगाए थे अपोजिट ग्रुप में, ठीक है, Me लगाया हुआ था, CO ऐसे लोग ग्रुप लगाए हुए थे, ठीक है, SH लगाया हुआ था NO2 NO2 के साथ। तो इसमें क्या था, इसमें ये वाला कंपाउंड अकॉर्डिंग टू मी नहीं बन सकता, ठीक है। ये दो शायद, ओके सॉरी, ये दो शायद मैंने किसी और क्वेश्चन से उतार दी, ठीक है, तो इनको आप कंसीडर मत करिए, ठीक है, इनको कंसीडर मत करिए, इनको सीधा मत करिए। तो जहाँ तक मेरे को जो जो याद थे मैंने वो बता दिया, ठीक है। तो इसमें ये तीन कंपाउंड नहीं है जो दिखाएंगे मेरे, ये तीन कंपाउंड नहीं थे, पर इनसे आंसर से आइडिया लग जाएगा, क्योंकि ये क्या, ये पहला वाला कंपाउंड था और ये शायद फोर्थ वाला कंपाउंड था। तो फर्स्ट और फोर्थ में अगर आप एलिमिनेशन मेथड यूज़ करते हैं ना आंसर निकालने के लिए, सिक्स्थ वाला तो आ रहा था, लेकिन फर्स्ट और फोर्थ में मेरे को कंफ्यूजन हो रही थी थोड़ी। तो उसमें मैंने क्या सोचा कि ये वाला कंपाउंड मेरे हिसाब से न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन से नहीं बनना चाहिए, ये वाला कंपाउंड एक बार मैं बना सकता हूँ अगर मैं बेंजाइन मैकेनिज्म, मैंने सोचा था कि अगर मैं इसको बेंजाइन मैकेनिज्म से दिखा, मतलब नहीं, वो अलग चीज़ हो गई, लेकिन वो अलग से ये सोचा था, लेकिन ये वाला कंपाउंड नहीं बनना चाहिए, ये वाला कंपाउंड बन सकता है। तो इसका आंसर मैंने 3 लगाया था, मोस्ट प्रोबेबली 3 आंसर आया था उसका, तो एक बार आप चेक कर सकते हैं। अगला एक MSQ question आया था C2V point group से, ठीक है। C2V point group, C2V point group किसमें होता है, वाटर में, ठीक है, याद रखिए वाटर में होता है। उसमें आपको दिया था कि E C2 sigma V sigma V star, ये सिमेट्री फंक्शंस होते हैं। उन्होंने पूछा था कौन कौन सी इररिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन होती है इसके अंदर, कौन कौन सी इररिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन होती है। तो उसमें क्या होता है, आपको याद होना चाहिए कि कोई दो निगेटिव हो सकती है, ठीक है। एक तो सब सारी पॉजिटिव 1 1 1 1 होंगी, ये तो होता ही है, ठीक है। तो ये ऑप्शन तो आपको देखते ही सही लगा देना था, ये तो होता ही है। उसके बाद क्या होता है कि ई कभी एक ऑप्शन था इसमें ई नेगेटिव था, अभी ई कभी नेगेटिव नहीं हो सकता। आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कौन सा नेगेटिव, आइडेंटिटी का मतलब है नो चेंज एट ऑल, तो कोई चेंज नहीं होगा, तो ई हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद कोई भी दो नेगेटिव हो सकते हैं, इसकी अगर आप रिप्रेजेंटेशन देखेंगे तो कोई भी दो नेगेटिव हो सकते हैं। GOT theorem पढ़ी हो, उससे आपको निकालना आता हो तो कोई भी दो नेगेटिव हो सकते हैं इसमें। तो एक ऑप्शन था जिसमें 3 नेगेटिव हो रहा था, वो भी गलत था, इस वजह से दो ऑप्शन सही थे, ठीक है, दो ऑप्शन सही थे उसके। उसके बाद तुमसे पूछा था कितने स्टीरियो आइसोमर्स हैं। स्टीरियो आइसोमर्स का मतलब क्या है, आपको बस ये देखना है कि उसमें कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री वगैरह तो नहीं है, क्योंकि आपको इनएंशियोमर्स और डायस्टीरियोमर्स देखने हैं। आप देख लीजिए कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री तो नहीं है, अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं है तो ये सही है, ठीक है। अब इस वाले कंपाउंड की बात करते हैं, ये स्पायरो टाइप के कंपाउंड है। ये जैसे अगर इसको मान लो मैं ये रिंग में है तो ये रिंग ऐसे ऊपर हो जाता है, अप डायरेक्शन में एक बॉन्ड, एक लो डायरेक्शन में एक बॉन्ड। तो आप जब इसको देखेंगे तो आप ऐसा भी कोई भी प्लेन पास नहीं कर सकते। सेंटर ऑफ सिमेट्री तो गायब हो गई जब एक प्लेन में हो गया, एक आउट ऑफ the plane हो गया, और प्लेन ऑफ सिमेट्री भी नहीं है तो ये नहीं है, दोनों नहीं है, तो एक्सिस ऑफ सिमेट्री भी नहीं है, तो ये स्टीरियो आइसोमर शो कर सकता है। एक ये वाला कंपाउंड दिया था, एलीन सिस्टम था, एलीन सिस्टम था, इसमें क्या था, इसमें आप पास कर सकते हो। आप क्या करो, आप H और Br से होता हुआ प्लेन पास करो, ये दोनों आपस में रिफ्लेक्ट कर जाएंगे, तो इसमें था। इसका आंसर मोस्ट प्रोबेबली 3 है, 3 है इसका आंसर। जो जो मुझे स्ट्रक्चर याद थे वो मैंने लगा दिए हैं, जिसमें आपको कंफ्यूजन हो सकती थी थोड़ी। ये वाला स्ट्रक्चर क्या है, ये वाला स्टीरियो आइसोमर शो नहीं करेगा, ये वाला स्टीरियो आइसोमर शो नहीं करेगा। इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री है, पूरा स्ट्रक्चर प्लेन में है, ये आउट ऑफ the plane या आउट ऑफ the plane जा सकते हैं, इसके CH3 के तीनों आउट ऑफ the plane जा सकते हैं, पर वो आपस में कट हो जाएंगे जब आप प्लेन पास करेंगे, मॉलिक्यूलर प्लेन, ठीक है। उसके बाद पूछा था कि इसमें NET type question था, इसमें कितने टाइप में 1H NMR हैं, 1H NMR में कितने सिग्नल आएंगे। आपको पता है 1H NMR different type के हाइड्रोजन देखने होते हैं, तो आपको पता है कि यहाँ पे एक हाइड्रोजन ये रहा, ठीक है, इसकी तरह यही हाइड्रोजन सेम होगा, ये 3 है यहाँ पे और ये 3 है, ये तीनों सेम तरीके, 6 हाइड्रोजन का एक सिग्नल आएगा, इन 2 हाइड्रोजन का एक सिग्नल आएगा, और जहाँ पे जो 3 बचे उन 3 हाइड्रोजन का एक सिग्नल आएगा। तो इसका आंसर था 3, ठीक है, 3 आंसर था इसका। इसके बाद हमें एक कंपाउंड दिया हुआ था, इसके मेरे को वैल्यूज़ याद नहीं है पर मैं आपको तरीका बताऊंगा कैसे सॉल्व करना। अगर आपने उस तरीके से सॉल्व किया तो आपको 100% आंसर सही है, अगर आपने कैलकुलेटर सही से यूज़ किया है तो। एक कैलकुलेटर भी यूज़ करना अच्छा तरीके से आना चाहिए, हो प्रोबेबली आप यूज़ करके गए होंगे होपफुली। तो उसमें क्या हुआ था, आपको न्यू प्राइम का मतलब क्या था, मैं कहता हूँ फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की बनती है। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है, ग्राउंड स्टेट से एक अप लेवल वाले, एक अप लेवल पे जाना है। और आपको पता है n plus half h cross omega, तो ग्राउंड स्टेट की कितनी होती है, half h cross omega ही होती है, मतलब हाफ मान लो हाफ होती है, ठीक है, फ्रीक्वेंसी अगर हाफ न्यू प्राइम होती है। उसके बाद ऊपर जाओ तो 3/2, तो 3/2 माइनस हाफ 1, ठीक है। तो न्यू प्राइम दिया था आपको, न्यू प्राइम दिया था, फ्रीक्वेंसी दी थी सेंटीमीटर इनवर्स में, HI molecule दिया था, यहाँ पे लिखा था इनका मॉलिक्यूलर वेट कितना, इसका 1 था, इसका 127 था, तो ये ठीक है। तो आप इसे रिड्यूस मास से m1 m2 upon m1 plus m2 से इसका निकाल सकते थे, 127 अपॉन 128, ठीक है। जब इस फॉर्मूले में आपने पुट किया mu prime equal 1 upon 2 pi under root k upon mu, तो म्यू को याद रखिएगा कि जैसे हमने पहले किया था, इसको पहले ग्राम में कन्वर्ट करो, एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड करके पहले एवोगैड्रो नंबर से इसको डिवाइड करो, ठीक है, Na से डिवाइड करो, 10 की पावर -3 से इसको मल्टीप्लाई करो, क्योंकि इसको किलोग्राम में भी कन्वर्ट करना है, ठीक है। उसके बाद आप अगर आप यूनिट मैच करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। सी की वैल्यू 3 × 10 की पावर 10 रखनी थी क्योंकि सेंटीमीटर में, तभी सेंटीमीटर से ये वाला सेंटीमीटर कैंसिल होगा, ओके। और इसका आंसर न्यूटन पर मीटर में निकालना था, न्यूटन पर मीटर में निकालना। अगर आपने ये सारी चीज़ें ध्यान रखी आपका क्वेश्चन हो गया होगा। मैं बता रहा हूँ IIT Bombay ने हमारा ये चेक किया था कि हम सॉल्यूशन करना जानते हैं, हमें फिजिकल में फॉर्मूले में पता है कौन सी वैल्यू क्या होती है, हमें यूनिट्स लगाना आती है नहीं आती है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं था, दिमाग लगाना ज़्यादा कुछ नहीं था, ठीक है। अगला क्वेश्चन से क्या थे, अगले क्वेश्चन में उन्होंने हमसे पूछा कि जैसे ये कंपाउंड बना रखा है, ठीक है, ये कंपाउंड बना रखा है मेरे पास। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने पूछा था कि इसमें क्या होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होंगे और इसकी ज्योमेट्री क्या होगी। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के लिए क्या किया, यहाँ पे इन्होंने ऐसा कंपाउंड था, आप देखो ये क्या है, ये कुछ नहीं है आपका, ये 6 मेंबर की रिंग के ऊपर एक ब्रिज कार्बन है, 6 मेंबर की रिंग के ऊपर एक ब्रिज कार्बन है, ठीक है, उससे CO लगा दिया। अच्छा, अब अगर ये थोड़ा बड़ा स्ट्रक्चर होगा तो अगर इसको आप स्क्वायर प्लेनर में फिट करना चाहो ना तो ये फिट नहीं होता है, ठीक है। तो ये स्क्वायर प्लेनर में रिवर्जन्स बहुत होंगे, तो उस वजह से ये टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री प्रेफर करेगा, तो मेरे हिसाब से ये टेट्राहेड्रल होना चाहिए इसका आंसर। उसके बाद अगर आप देखो तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ सकता है, तो उसके वजह से नेगेटिव में है -1, तो +4 चार्ज आ जाएगा इसके ऊपर, +4 चार्ज आ जाएगा, तो ये हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स है, लो फील्ड लिगेंड है, D5 बन गया, 5 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए। कोबाल्ट ही था शायद, जहाँ तक मुझे याद है कोबाल्ट ही था, कुछ और होगा तो उसके हिसाब से चेंज हो जाएगा, बट कॉन्सेप्ट ये था कि हाई स्पिन बनेगा और चार्ज कितना आएगा, ठीक है, ये सब याद रखना।
उसके बाद अगर हम बात करें कि उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया था कि तीन कंपाउंड दिए थे, CrF6 3 negative, CrH2 का होल 6 3 पॉजिटिव, CrCN का होल 6 3 निगेटिव। उसके बाद हमसे डेल्टा not पूछा था, ऑर्डर पूछा था, ऑर्डर, ठीक है। तो हमें पता है कि ऑर्डर क्या होगा, ये क्या होगा, लिगेंड की वो होगा, एक पाई एक्सेप्टर है, ये पाई डोनर भी है, ये पाई डोनर है, ये सिग्मा डोनर है, तो उसकी वजह से उसका हमें स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में पता है क्या होता है कि ये ऐसे इंक्रीज होता है। उसके बाद इंटेंसिटी का ऑर्डर पूछा था, ये क्वेश्चन अच्छा था इंटेंसिटी का ऑर्डर का। ये चार कंपाउंड आपको दिए थे जो मैंने आप शो करके मैंने आपको आंसर भी बताया कैसे, जैसे Mn+2, Mn+2 क्या हुआ, D5 high spin हो गया, D5 high spin हो गया तो क्या लपोटे फॉरबिडन हो गया और स्पिन भी फॉरबिडन हो गया। लपोटे फॉरबिडन मतलब DD transition नहीं, मतलब DD transition होता है। इसका मतलब क्या होता है, डेल्टा लपोटे फॉरबिडन मतलब L equal to ±1 होना चाहिए, डेल्टा S equal to 0 होना चाहिए। ये लपोटे का रूल होता है delta L equal to ±1, delta S equal to spin वाला होता है 0, वो फॉर्म लेना चाहिए। तो ये दोनों फॉरबिडन, तो इसकी सबसे कम होगी। ऐसे TI में D1 है तो इसमें स्पिन अलाउड है, स्पिन अलाउड है क्योंकि एक नीचे है, उसके बाद ऊपर, उसके बाद T2G से EG के दो खाली पड़े, EG के दो खाली पड़े, कहीं भी भर दो, स्पिन अलाउड है, सेम का सेम ऐसे जा सकता है। NiCl4 2 negative tetrahedral आ गया, टेट्राहेड्रल आ गया, याद रखिएगा EG फिर T2G। Tetrahedral में क्या होता है, लपोटे पार्शियली अलाउड होता है, लपोटे पार्शियली अलाउड होता है, ठीक है। उसके बाद स्पिन अलाउड है तो उसके बाद इसकी ज़्यादा हो गई, फिर CrO4 में इसमें तो 4 ट्रांसफर होता है, इसकी तो सबसे ज़्यादा होगी, तो ऐसे ऑर्डर था, ठीक है। ऐसे नीचे जाने वाला ऑर्डर था, ऐसे इंक्रीज कर रहा था ऑर्डर आपका, ठीक है। उसके बाद क्या था, ईटा 5 आपका अच्छा ये कंपाउंड दिया था, उसमें पूछा था कि मॉलिब्डेनम का बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा, तो आप सिंपल देख लो, ठीक है। 18 इलेक्ट्रॉन रूल्स के हिसाब से अगर हम देखें तो अगर दोनों के हिसाब से देखें तो 30 आ रहा है, 30 आ रहा है मतलब 18 दूनी 36, 36 होने चाहिए टोटल, ठीक है। अगर दो वो है, अगर यहाँ दो है तो उसके लिए 6 इलेक्ट्रॉन्स आने चाहिए। 6 इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से आएंगे, अगर ट्रिपल बॉन्ड होगा, अगर ट्रिपल बॉन्ड होगा तभी तो 6 इलेक्ट्रॉन आएंगे, इस वजह से 3 बॉन्ड ऑर्डर था इसका। इसके बाद अगला कंपाउंड था, बहुत ईजी था, NiBr2 PPS3 दिया था, ये डायमैग्नेटिक ऐसा कुछ कलर दिया था, कोई फर्क नहीं पड़ता, डायमैग्नेटिक हमें पता चल गया स्क्वायर प्लेनर है। उसके बाद कुछ करके उन्होंने इसको पैरामैग्नेटिक बना दिया था, ग्रीन कलर का बना दिया था शायद, तो पैरामैग्नेटिक बन गया तो मतलब स्क्वायर प्लेनर से टेट्राहेड्रल में कन्वर्ट हो गया, और टेट्राहेड्रल में कन्वर्ट हो गया। Ni +2 है क्योंकि Br -2 charge होता है इस पर, -1 एक Br पे, और PPS3 neutral ligand है, तो +2 चार्ज आ गया, +2 D8 high spin हो गया, D8 high spin से आपके टेट्राहेड्रल में पता है Eg4 Tg2 T2G2 4, तो ऐसे दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, उसको बना के देख लीजिए, Eg 2 नीचे ऊपर 2 4, तो 4 में दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ गए, ठीक है। उसके बाद क्या था, इनके बाद 3 कंपाउंड दिए थे, उनकी शेप पूछी थी बॉन्डिंग से, बहुत ईजी था, दो ही ऑप्शन रहते थे। अगर आपने शुरू के दो की निकाल लिया आपको आंसर पता चल जाएगा, क्योंकि दो ही में टी शेप था। मैंने फोर्थ वाला आंसर ClF3 के अगर आप निकालो 7 इलेक्ट्रॉन होते हैं, 3 इसके पास चले गए, 4 बचे, ठीक है, तो क्या हो गया 5 हो गए, 5 हो गए, 5 का मतलब TBP बननी चाहिए, TBP में 2 लोन पेयर मतलब टी शेप, TBP में 2 लोन पेयर मतलब टी शेप। ऐसी XeOF2 में TBP में 2 लोन पेयर मतलब T shape. N3 negative linear होता है, XeO3F2 आपको देखने की जरूरत ही नहीं कि स्क्वायर पिरामिडल होगा या ट्राइगोनल बाई पिरामिडल होगा, क्योंकि ये एक ही ऑप्शन आ रहा था इस और उसमें ही TBP दिया हुआ था तो TBP सही है। उसके बाद उन्होंने लुईस एसिडिटी का वो पूछा था, ऑर्डर पूछा था। अब लुईस एसिडिटी हमें पता है बैक बॉन्डिंग के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। लुईस एसिडिटी का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करने। अगर बैक बॉन्डिंग हो रही है तो बोरोन के पास, बोरोन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है, उसके पास इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी नहीं होगी, तो उससे क्या होगा कि उसका लुईस एसिडिटी कम हो जाएगी। तो हमें पता है कि जहाँ फ्लोरीन होता है, फ्लोरीन क्या होगा, अपने डी इलेक्ट्रॉन इसको फ्लोरीन अपने लोन पेयर इसको ट्रांसफर करेगा, ओके, बोरोन के एंटी ऑर्बिटल्स में। और फ्लोरीन 2p है, ये भी 2p का है, तो 2p 2p interaction बहुत अच्छा होता है, तो इसकी सबसे ज़्यादा बैक बॉन्डिंग होगी। तो जहाँ सबसे कम फ्लोरीन देखें उसकी सबसे कम थी, और एक ही ऑप्शन ऐसा था जिसमें इसकी सबसे कम थी, ठीक है। तो हमें कुछ देखना ही नहीं था, हमने सबसे कम वाला देख लिया, हमने आंसर लगा दिया। उसके बाद भी अगर आपको देखना है तो इधर देखिए, ब्रोमीन में नहीं होती बॉन्डिंग, नहीं होती, ठीक है। 2p 2p या 2p 3p 3p हो सकती है, ठीक है। एक 2 और एक 3 का होना जरूरी है, ठीक है। दोनों 3 के नहीं हो सकते, एक 2 और एक 4 का नहीं हो सकता। तो इसमें बैक बॉन्डिंग के चांसेस वैसे भी जैसे जैसे नीचे जाओगे आप चांसेस कम हो जाएंगे, ग्रुप में नीचे जाओगे चांसेस कम हो जाएंगे, ठीक है। तो इस वजह से इसकी ज़्यादा थी इससे, ठीक है, क्योंकि इसमें 2p 3p हो रही है, बैक बॉन्डिंग ज़्यादा थी, उसका मतलब लुईस एसिडिटी कम थी, ठीक है। ये याद रखना, आपको बस इस ऑप्शन को देखना था, आपका आंसर आ गया था। बस आपको इस ऑप्शन को देखना था, आपका आंसर आ गया था कि इसकी सबसे ज़्यादा होगी लुईस एसिडिटी, क्योंकि इसमें बैक बॉन्डिंग सबसे कम है, ओके। उसके बाद अगला क्वेश्चन था, ये अच्छा क्वेश्चन था, इसमें बोला था एल्कलाइन मीडियम में OH नेगेटिव का अटैक हो रहा है, बताओ ऑर्डर बताओ मेरे को कि किसका सबसे ज़्यादा प्रेफरेबल होगा। तो आप देखो हमने इसका चेयर फॉर्म बना ली, चेयर फॉर्म बना ली। अब एल्कलाइन में क्या है, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ से इंटरेक्शन है, यहाँ पे हाइड्रोजन से इंटरेक्शन है, 1,3 डाइएक्सियल इंटरेक्शन है, ठीक है। उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से यहाँ पे अटैक जल्दी से होता है, ये कंपाउंड अपनी टूटने की कोशिश करता है, जितना छोटा उतना छोटा होने की कोशिश करता है, ठीक है। तो एक्सियल वाले की सबसे जल्दी होगी, एक्सियल वाले की सबसे जल्दी होगी और इक्वेटोरियल वाले की सबसे कम होगी, इक्वेटोरियल वाला इसकी सबसे कम होगी। तो एक भी ऑप्शन ऐसा था जिसमें इसकी सबसे कम थी, तो वो ऑप्शन सही था। बाकी अगर दो में आपको कंपेयर करना है तो देखो, अब इसको लिविंग ग्रुप ये बनेगा, ये लिविंग ग्रुप ये बनेगा, क्योंकि क्या हो रहा है, OH अटैक कर रहा है, OH अटैक करके NH2 निकलेगा, इधर OME नहीं, शायद ET group था यहाँ पे, शायद ET group था, ठीक है, इसको सही कर लो। तो ET group था, तो उसमें क्या आता है कि ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज ज़्यादा स्टेबल है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होने की वजह से ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज ज़्यादा स्टेबल है, इसलिए इसकी ज़्यादा थी, इसकी सबसे ज़्यादा थी। तो 3 फर्स्ट सेकंड ये आपका ऑर्डर था, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन, ये बेसिक क्वेश्चन है जो आपने कोऑर्डिनेशन Chemistry में रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ा हो तो उससे बेसिक क्वेश्चन आए, बहुत ईजी सा आंसर आता, क्वेश्चन आता है। कोई मेटल गिवन था आपको, मेरे को याद नहीं तो मैंने M लिख रखा है यहाँ पे, CN5 और एक लिविंग ग्रुप था, शायद I था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं उसे। बेस हाइड्रोलिसिस किया था, उसका बेस हाइड्रोलिसिस मतलब OH नेगेटिव से रिएक्शन करा थी, हमें बताया था हाइड्रोलिसिस होता है OH नेगेटिव। अब OH क्या करता है, OH नेगेटिव का बेस हाइड्रोलिसिस है तो एक प्रोटॉन लेगा, प्रोटॉन लेने की कोशिश करेगा, पर यहाँ पे तो कोई ग्रुप ही ऐसा नहीं है जिसके पास प्रोटॉन हो, यहाँ पे कोई ग्रुप ही ऐसा नहीं है जिसके पास प्रोटॉन हो, तो क्या होगा कि OH नेगेटिव की कंसंट्रेशन पे रेट डिपेंड ही नहीं करेगा, OH नेगेटिव की कंसंट्रेशन पर रेट डिपेंड नहीं करेगा, तो यही वाला ऑप्शन सही था, ठीक। उसके बाद क्या था, उसके बाद देखो एक रिएक्शन थी 2P solid plus something giving something liquid, कोई लिक्विड दे रहा था, ठीक है। उसके लिए हमें डेल्टा एच बता रखा था, हमें पूछा था कि अगर 3.1 ग्राम फॉस्फोरस कंज्यूम्ड हो जाए तो डेल्टा एच क्या होगा। हमें पता है कि 2 मोल, अगर हम स्टोइकियोमेट्री से चलें तो 2 मोल कंज्यूम हो रहा है तो इतनी डेल्टा एच निकल रही है, तो 3.1 ग्राम डिवाइड बाय फॉस्फोरस का मॉलिक्यूलर वेट दे रखा 31 कर दें तो 0.1 मोल बनेगी, तो डेल्टा एच बाई 2 हो गया। डेल्टा एच बाई 2 मतलब delta H by 2 into 0.1, अगर 0.1 मोल के निकालनी और आपका आंसर आ जाता, किलो जूल में ही था, कुछ कोई यूनिट चेंज नहीं करनी थी। अगला एक क्वेश्चन था, हमें वर्क का मैग्नीट्यूड पूछा था, वर्क का मैग्नीट्यूड पूछा था, 1 एटमॉस्फेयर प्रेशर से 2 लीटर वॉल्यूम से हीट करा था और 3.5 लीटर वॉल्यूम बन रहा था। तो इसमें क्या है, प्रेशर चेंज नहीं हुआ, ठीक है, टेम्परेचर चेंज हो रहा है, वॉल्यूम चेंज हो रहा है, तो आइसोबारिक प्रोसेस था, आपको पता है W is equal to minus के P delta V, minus के P delta V, volume दिया है 3.5 से -2, मैग्नीट्यूड पूछा है तो माइनस को वो कर सकते हैं, हम हटा सकते हैं। लीटर एटमॉस्फेयर को जूल में बदलने के लिए आर की यूनिट होती है 8.314 joule per kelvin per mole, 0.821 litre atmosphere per kelvin per mole, 152 kilo joule answer आ जाएगा। नियरेस्ट इंटीजर में पूछा, ठीक है, 151.9 आ रहा था, नियरेस्ट इंटीजर में पूछा था तो 152 हो गया। इसके बाद एक ऑप्शन था, ये अच्छा क्वेश्चन था, पेरिसाइक्लिक सब बेसिक क्वेश्चन था। इसमें पूछा था कि इनकी 4+2 रिएक्शन हो रही है। 4+2 रिएक्शन में आपको पता है अगर यहाँ पे नेगेटिव चार्ज ज़्यादा बन रहा है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा बन रहा है, तो इन दो सेंटर की आपस में रिएक्शन, जब दोनों अनसिमेट्रिकल हो जाते हैं तो हम पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज देखते हैं कहाँ बन रहा है, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज को आपस में जोड़ देते हैं, ठीक है। तो 4+2 करिए, देखिए CM ऊपर की साइड आएगा, ये नीचे की साइड यहाँ से बनेगा। उसके बाद जब आपने H positive कराया तो क्या होता है, यहाँ पे H positive वो ले लेता है, ठीक है, तो वो ऐसे देता है, तो फिर उसके बाद क्या होता है, कॉन्जुगेशन होता है, ठीक है, कीटो इनोल टॉटोमेरिज्म होता है। तो ये जाता है, ये जाता है और OH को निकाल देता है यहाँ से, इन्हें OH को निकाल दिया, आपका ये आंसर आ गया, सिंपल सा आंसर आ गया। ये क्वेश्चन था एक। इस क्वेश्चन में आपका ये कॉन्सेप्ट चेक करना चाहा था इन लोगों ने, इस क्वेश्चन में आपका एक कॉन्सेप्ट चेक करना चाहता है। इसमें क्या था, अगर ये दिया हुआ था कंपाउंड और साथ में आपने इन्होंने ये बना दिया था, तो हमें क्या करना, पहले हमें ये 4 मेंबर की स्ट्रेन है, यहाँ पर पहले 4 मेंबर की स्ट्रेन है, इसको खोलो, 4n system है, डेल्टा के प्रेजेंस में कौन रोटेशन है, आपको पता है ODC rule होता है, ODC opposite dish सिस। तो हमें क्या, हमें पता है यहाँ पे कौन बनेगा और ये ट्रांस है, दो चेंज होते हैं, केवल एक नहीं होता, तो अपोजिट आएंगे, तो PH PH को अपोजिट बना दिया, अंदर की साइड नहीं बनाया क्योंकि वो रिपल्जन शो करता है, इसलिए ये मोस्ट प्रेफरेबल होता है, PH PH को बाहर बनाइए। डबल बॉन्ड CO2Me। अब यहाँ पे सेकेंडरी ऑर्बिटल इफेक्ट आता है, सेकेंडरी इंटरेक्शन की वजह से ये CO2Me को ऐसा मान के चलो ये अंदर होता है, जब भी ऐसा कुछ COOME group आए, जो भी सेकेंडरी इंटरेक्शन दिखा सके उनको अंदर की तरफ मान के चलो, क्योंकि अंदर वाले और ये बाहर वाले, इधर के बाहर वाले इधर के अंदर वाले सेम साइड में आते हैं, तो हीट किया तो वो सेम साइड में आएंगे। ये आंसर था इसका, सारे सेम साइड वाले, यही वाला सबको नीचे दिखाया तो उन्होंने, आप ऊपर भी मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, सबको उन्होंने नीचे दिखाया तो हमने नीचे मान लिया। अगला क्वेश्चन था ये बार्टन रिएक्शन। बार्टन रिएक्शन जहाँ ये दिख जाए NOCl के साथ जहाँ हमें H नहीं दिख जाए बार्टन रिएक्शन है, आंख बंद करके गामा 1 2 3 4 5 6 मेंबर के बाद हाइड्रोजन देख लो, ठीक है, यहाँ का हाइड्रोजन ले लो, आंख बंद करके ले लो, ठीक, निकलेगा। NOCl का क्या हुआ, OH ने अटैक मारा, NO पे Cl निकल गया, NO बन गया, HCl निकल गया साथ में। उसके बाद क्या हुआ, HNO के प्रेजेंस में रेडिकल बना, यहाँ से रेडिकल बन के ये टूटा, यहाँ का H निकल गया, H निकल के क्या हुआ, NO वहाँ जुड़ गया, H यहाँ आ गया, ठीक है। उसके बाद HCl से रिएक्ट करा के बार्टन रिएक्शन में CHO बन जाता है, आखिरी प्रोडक्ट CHO होता है, ठीक है। तो यही वाला जाएगा। और ये बाकी क्यों नहीं गए, बाकी भी अगर आपके 6 मेंबर की बन के alpha beta gamma delta hydrogen निकल सकता है, तो क्यों नहीं निकला, क्योंकि आप देखो ये सबसे ज़्यादा प्रेफरेबल है, ऊपर ऊपर है दोनों, एक्सियल एक्सियल में है, एक का इंटरेक्शन अच्छा ज़्यादा प्रेफरेबल है, ज्योमेट्रिकली पॉसिबल है, ठीक है। उसके बाद एक ईजी सा क्वेश्चन था, CO2 का फेज डायग्राम दिया था, MSQ question था, उन्होंने कुछ ऐसा बनाया था, प्रेशर टेम्परेचर का T1 TC दो मेंशन करते, ये सॉलिड था, ये लिक्विड था, ये गैस रीजन था। उन्होंने पूछा कि TC पे तीनों फेस एग्जिस्ट करते हैं, हमें पता है TC पे क्या है, सॉलिड भी है, लिक्विड भी है, गैस भी है, तो ये सही ऑप्शन था। उसके बाद पूछा अगर TC के बाद क्या हमारा लिक्विड एग्जिस्ट नहीं करेगा, भाई TC के बाद अगर मैं ये पूरा रीजन है मेरे पास, मैं कितना ही मैं प्रेशर बढ़ा देता हूँ, मैं प्रेशर बढ़ाऊंगा तो मेरा लिक्विड नहीं आएगा क्या, मेरा लिक्विड आएगा, तो इसका मतलब करेगा, लिक्विड एग्जिस्ट करेगा, TC से पहले नहीं करेगा, TC से पहले नहीं करेगा, ये हम एक बार को कह सकते हैं, TC से पहले नहीं करेगा, ये थोड़ा शायद उस साइड को टिल्टेड था, TC से पहले नहीं कर रहा था वो, ठीक है। दो ही ऑप्शन करेक्ट थे उसमें। ऐसे T1 के बाद सॉलिड एग्जिस्ट नहीं करेगा, ये पूछा था उन्होंने, तो ये सही था, T1 के बाद सॉलिड एग्जिस्ट कर रहा था। आपको जो भी ऑप्शन याद है, मतलब आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि T1 के बाद क्या ये है, इतना पूरा रीजन पड़ा है मेरे पास, मैं प्रेशर बढ़ाऊंगा तो क्या मेरे पास सॉलिड एग्जिस्ट नहीं करेगा, मैंने यहाँ पॉइंट पे आ गया, मेरे पास सॉलिड एग्जिस्ट नहीं करेगा क्या। ऐसे TC के बाद करना अगर ऑप्शन में था तो करेगा, और क्या है ना। उसके बाद अगला क्वेश्चन था इलेक्ट्रो से, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछा था, फैराडेज लॉ से Ag positive plus electron Ag दे रहा था कैथोड पे, एनोड पे Cu बन रहा था, Cu2 positive, I दिया था, T दिया था, हमसे W पूछा है Ag के डिपॉजिट होने का और Cu के कंज्यूम होने का। हमें पता है W क्या होगा, E upon F into I T, W क्या होता है Z into Q, Q is equal to I T, Z equal to E upon F। E क्या है, इक्विवेलेंट वेट, इक्विवेलेंट वेट क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे Cu2 positive बन रहा है, तो याद रखना यहाँ पे Cu के लिए इक्विवेलेंट वेट में मोलर मास को 2 से डिवाइड करना था, यहाँ पे मोलर मास को 1 से डिवाइड करना था, यहाँ पे मोलर मास को इलेक्ट्रो लेना था, यहाँ से 2 डिवाइड करना था, आंसर आना था। जहाँ तक Ag के लिए मुझे याद है 0.469 आ रहा था, दूसरे के लिए याद नहीं है मेरे को, अगर डेटा हो आपके पास तो आप डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन आया था 1,3 डाइथियन दी हुई थी, 1,3 डाइथियन दी हुई थी, उसमें बेस दिया, बेस ने यहाँ से निगेटिव ले गया, बेस निगेटिव ले गया। उसके बाद यहाँ पे ऐसा कुछ कंपाउंड था, यहाँ पे शायद कोई लिविंग ग्रुप प्रेजेंट था या फिर डबल बॉन्ड था, कुछ भी था, लेकिन ऐसा कंपाउंड बन रहा था, ठीक है। पी जो एक कंपाउंड बन रहा था वो ये ऐसा बन रहा था। उसके बाद जाइलिन के साथ रिफ्लक्स करा हुआ था, जाइलिन के साथ रिफ्लक्स करा हुआ था। उसने क्या किया, यहाँ पे ना पॉजिटिव निगेटिव बन के इनने यहाँ से हाइड्रोजन लिया, ये वाला, ये सिन एलिमिनेशन होता है, यहाँ से हाइड्रोजन लिया, इनने ये डबल बॉन्ड बना दिया, ठीक है। तो क्या हो गया, निकल गया आपका जाइलिन बन गया, ठीक है। उसके बाद HgCl2 dot water क्या काम करता है, CO बना देता है, CO बना देता, आंसर आ गया। उसके बाद हीम प्रोटीन, ठीक है। तो हीम में क्या होता है, नॉन हीम पूछा था हमसे, तो उसमें नॉन हीम में क्या होता है कि आप हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन हीम प्रोटीन है, मायोग्लोबिन हीम प्रोटीन है, हेमोसाइनिन, हेमोसाइनिन देखिए आपको हीमोसाइनिन का मतलब क्या है, नॉन हीम प्रोटीन है। हेमोसाइनिन में पता है नॉन हीम प्रोटीन का, हीम में क्या होता है, हीम में क्या होता है, आयरन के साथ पोरफायरिन रिंग होनी चाहिए। हीमोसाइनिन में तो कॉपर होता है, कॉपर के साथ हिस्टिडीन लगी होती है, तो हीमोसाइनिन आंसर था आपका। साइटोक्रोम P450 में भी हीम ग्रुप होता है, ठीक है। ये MCQ था, तो आपको हेमोसाइनिन देखिए आंसर आ गया। Sodium potassium pump, sodium potassium pump बहुत अच्छा टॉपिक है ये, इसमें एक ही क्वेश्चन उम्मीद आ सकती है और वही पूछ लिया उन्होंने। इन्होंने दो MSQ type का क्वेश्चन उन्होंने पूछा था क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए सोडियम पोटेशियम पंप में Na positive की आउटसाइड कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है, K positive की इनसाइड में कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है। दो ऑप्शन थे, K positive की इनसाइड में ग्रेटर देन, उससे आंसर आ गया। उसके बाद एक कॉर्नोट इंजन से सवाल पूछा था, कोई क्यूब दिया था कि हमने इतनी इतनी हीट दी 20 किलो जूल, तो उसका टेम्परेचर इतना था, फिर उसके सिंक सोर्स से जाके 400 हो गया, TH पता है, TC पता है, ईटा निकालना है, TH minus TC upon TC, TH minus TC upon TC मतलब output upon input. Okay, answer लगाओ, 20% आंसर आ गया, सिंपल। उसके बाद एक रिडक्शन इन इंटेंसिटी पूछा था, ठीक है। रिडक्शन इन इंटेंसिटी क्या था, एप्सिलॉन दिया था, एल दिया था, सी दिया था। एल आपको 1 नैनोमीटर नहीं मिलीमीटर दिया था, 0.1 सेंटीमीटर। ये आपको 2 यहाँ पे याद रखना मिलीमोल दिया था, मिलीमोल एम मोल पर लीटर दिया था, ठीक है। तो 10⁻³ मत भूलना, ठीक है, 2 × 10⁻³ ठीक है। जब लगाया एप्सिलॉन की वैल्यू दी थी, A is equal to epsilon LC या फिर log I naught upon I equal to epsilon LC, यहाँ से आई not upon आई आ गया। हमें reduction intensity I naught minus I upon I naught into 100 निकालना है, परसेंट निकालना है, तो इसको अपोजिट कर देंगे, आई अपॉन आई नॉट आ जाएगा, 1 minus I upon I naught, ये आ गया, 1 माइनस I upon I naught ही तो पूछा है, इंटू 100। इसका आंसर शायद 54 के आसपास आया था, 54 पॉइंट समथिंग था शायद, मैं पक्का नहीं कह सकता, लेकिन 50 इतना ही था। उसके बाद ये अच्छा क्वेश्चन था, LDA use किया। अब LDA use किया, हमें पता है यहाँ पे निगेटिव है, आया कॉन्जुगेशन में किया, रिंग खोल दी। रिंग खोलने के बाद क्या हुआ, ये रिंग खोलने के बाद इसने भी अपने सीन करे, इसने भी N2 निकालनी है, TS निकालना है, इसने यहाँ पे आके इसने पूरी ही रिंग खोल दी। यहाँ तो हमें 3 मेंबर की रिंग थी जो स्ट्रेन थी, इनने पूरी 6 मेंबर की रिंग खोल के इसको N2 निकाल दिया, TS निकाल दिया, बस यहाँ पे नॉन बन गया। अब यहाँ पे IUPAC name पूछ लिया था, उसका बस खत्म। 9 मेंबर का एल्केन बन रहा है, नंबरिंग कार्बोनिल से होगी, 1 2 3 4 5 6, 6 पे डबल ट्रिपल बॉन्ड है तो आइन आ गया आंसर, ठीक है, सिंपल IUPAC। उसके बाद एक 2R 3R ऐसा कोई कंपाउंड दिया था, ऐसा ही कंपाउंड था वो, 2R 3R उसकी वो दी थी, हमें पता करना था कि R कैसे आएगा। तो आप देख लो 1 2 3 4 1 2 3 4 R, ठीक है, ऐसे देख लो 1 2 3 1 2 3 4 R, ठीक है। तो R R हो गए, R R में NaOET से रिलेट कराया, आप इसको कंज्यूम कर लो BR को, और यहाँ पे जो H होगा उसको अपोजिट में डाल दो, आपकी E configuration आएगी, ठीक है, E configuration आएगी, एक ही आंसर दिख रहा था E वाला। उसके बाद एक क्वेश्चन था कि उन्होंने क्या CO जो है 1 किलोग्राम दिया था और ये कंपाउंड दिया था, इसको किलोग्राम में कितना होगा ये पूछा था, ऐसा कुछ क्वेश्चन था। तो आप देखो इस कंपाउंड में 3 मोल CO के हैं, 3 मोल, तो हमने पहले CO के मोल निकाल लिए मोलर मास देख के, ठीक है, किलो में निकाल लिए क्योंकि किलोग्राम में आंसर पूछा था तो मैंने किलोग्राम को चेंज नहीं किया, ठीक है, किलो मोल निकाल लिए। C के निकालने के लिए क्या 3 से मल्टीप्लाई कर दिया, 3 से मल्टीप्लाई करके उसके बाद मास में बदलना है, मोलर मास में मल्टीप्लाई कर दिया, आपका आंसर आना था, सिंपल था, ईजी सा क्वेश्चन था।
उसके बाद ये क्वेश्चन भी अच्छा था। इस क्वेश्चन में इन्होंने दो कॉन्सेप्ट यूज़ किए आपके। यहाँ पे पहले ये ग्रुप लगा के secondary butyl lithium, secondary butyl lithium इसके साथ क्या करेगा, चीलेशन इफेक्ट की वजह से Li आ जाएगा, ऑक्सीजन के साथ चीलेशन इफेक्ट की वजह से Li आ जाएगा यहाँ पे। फिर ZnCl2 पर अटैक कर दिया, नेगेटिव ही तो बना यहाँ पे एक तरह से ZnCl बना दिया। उसके बाद देखो इसके बाद कपलिंग रिएक्शन हुई, ये कपलिंग रिएक्शन हुई, OMC में पढ़ी होंगी आपने इस टाइप की रिएक्शन। तो क्या है यहाँ पे Zn वाला रिंग है, यहाँ पे PD है, PD यहाँ पे पहले अटैच हो जाएगा यहाँ पे बीच में, उसके बाद ये क्या होगा, मेटल ट्रांसफर हो जाएंगे यहाँ पे और यहाँ यहीं पे जुड़ जाएगा और ज्योमेट्री वगैरह सेम रहेगी। तो ये आंसर था। उसके बाद एक न्यूक्लियोटाइड पूछा था, सिंपल सा क्वेश्चन न्यूक्लियोटाइड पूछा था। न्यूक्लियोटाइड का मतलब base plus sugar plus phosphate group. DNA RNA दोनों न्यूक्लियोसाइड हैं, टाइड नहीं है। AMP ही था एक एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, फॉस्फेट अपने आप ही नाम आ गया फॉस्फेट, मोनोफॉस्फेट, तो यही आंसर है, ठीक है, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, ये न्यूक्लियोटाइड होता है आपका एक। लास्ट क्वेश्चन जो मैं डिस्कस करना होगा, इसमें मास स्पेक्ट्रम में M, M+2 और M+4 की पीक का रेशियो दिया था 1:2:1। दो, ये जो रेशियो होता है ये हमेशा दो ब्रोमीन के लिए होता है, तो या तो 1,2 डाई ब्रोमोबेंजीन होगा या 1,4 डाई ब्रोमोबेंजीन होगा। उसके बाद 1H NMR में दिया था कि 4.79 का एक सिग्नल आता है, एक सिग्नल आता है, आपको पता है 1,4 ही हो सकता है, 1,2 में तो दो सिग्नल आते हैं, तो 1,4 ही हो सकता है। सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है तो इन चारों का हाइड्रोजन का एक सिग्नल आता है और ब्रोमीन लगेगा, ठीक है। तो thank you दोस्तों, अगर आपका अच्छा लगी हो वीडियो, एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share this video, subscribe our channel. और अगर आपको कुछ भी डाउट है किसी क्वेश्चन में, आप कमेंट बॉक्स में पूछो, आपको आंसर मिल जाएगा उस क्वेश्चन का। हम पूरी कोशिश करेंगे आपको उसका आंसर बताएं आपको। और क्वेश्चन जितने भी रह गए हैं मेरे से, या फिर मेरे से मिस हो गए हैं या किसी भी क्वेश्चन में मैं एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाया सही से, आप मेरे से पूछा मैंने कोई गलत गलत वैल्यूज़ कर दिया तो आप मेरे को अच्छे से बताओ। आपको और क्वेश्चंस याद हो तो आप एक काम करो, मैं लिंक में आपको हमारे सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में। Telegram पे जाइए, Telegram पे जाके उसमें ग्रुप में पोस्ट करिए, आप एक दूसरे के क्वेश्चन का आंसर खुद भी कर सकते हैं, वरना एंड में मैं ही आपको आंसर दे दूंगा, ठीक है। मैं आपको आंसर प्रोवाइड कर दूंगा अगर आपको क्वेश्चन याद है, या मैं आपको अप्रोच बता दूंगा, मैं आपको अप्रोच बता दूंगा कैसे अप्रोच करना था, ठीक है। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए धन्यवाद।